दोस्तों, कौन है आपका दोस्त जो आपको आबाद भी कर सकता है और वही दोस्त आपको बर्बाद भी कर सकता है, यानी कि आपका सिलेक्शन करवा भी सकता है और आपका सिलेक्शन रुकवा भी सकता है। आपको इसके बारे में कैसे सावधान रहना है, इसी के बारे में हम इस Video में चर्चा करेंगे। जो स्टूडेंट मेरे से परमानेंट जुड़े हैं उनको पता है मैं इस चैनल पर नीट अपडेट के साथ लाइफ चेंजिंग Video भी लाता रहता हूं। तो आज का Video खास रहने वाला है, Video को पूरा देखिए। तो आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel chopra education और मैं हूं Harsahay Chopra. तो चलिए देखते हैं क्या है खास इस Video में। तो दोस्तों, ये आपका दोस्त और कोई नहीं, मोबाइल ही है। ऐसा दोस्त है जिसका आप सही इस्तेमाल करेंगे तो आपको आबाद कर देगा और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन इसके विपरीत अगर आप इसका मिसयूज करेंगे तो ये आपको बर्बाद कर देगा, यानी कि आपके सिलेक्शन में रुकावट पैदा करेगा। तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि इसका सही इस्तेमाल कैसे करें। तो दोस्तों, अगर आप इसमें ऑनलाइन क्लासें ले रहे हैं तो आप सिर्फ ऑनलाइन क्लास लेने के बाद इसको स्विच ऑफ कर दें, वो आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। इसके अलावा आप कोई अपडेट वगैरह देखना चाहते हैं तो उसके लिए 10 या 15 मिनट का डेली का एक समय फिक्स कर लें, उसी समय आप ऑन करके देख सकते हैं। मेरा कहने का मतलब ये है कि इससे आप जितने दूर रहेंगे उतना ही अच्छा रहेगा। बस आपको अपने काम के लिए इस्तेमाल करना है ये, फिर स्विच ऑफ कर देना है। अब इसका मिसयूज कैसे होता है दोस्तों, ज़्यादातर स्टूडेंट की ये आदत होती है कि पढ़ने के साथ साथ मोबाइल को ऑन करके साइड में रख देते हैं और समय समय पर अपडेट चेक करते रहते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि नीट की ऐसी कोई अपडेट नहीं है जिस पर आपको तुरंत ही एक्शन लेना है। मान लो कोई पोस्टपोन्ड की अपडेट है या फिर एप्लीकेशन स्टार्टिंग की डेट है या फिर सीबीएसई की कोई अपडेट है, तो आपको दो दिन बाद भी ये अपडेट पता चलेगी, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। इसलिए आप इस प्रकार की गलती नहीं करें। दूसरा, मोबाइल का मिसयूज ये है कि दोस्तों को बिना मतलब कई घंटे फ़ोन करना, उनसे बात करना, उससे नुकसान ये है कि जिस समय आप बात करते हैं तब तक तो आपका समय वेस्ट होता ही है। इसके अलावा बात करने के बाद उन बातों के बारे में आप पढ़ते समय भी सोचते रहेंगे तो आपकी पढ़ाई नहीं हो पाएगी। कहने को तो बुक लेकर बैठ जाएंगे मगर पढ़ाई का कोई फ़ायदा नहीं होगा, वो सिर्फ बुक रीडिंग ही होगी।
तीसरा और सबसे अहम मिसयूज ये है कि आप लेटेस्ट अपडेट देखने के चक्कर में जैसे ही मोबाइल ऑन करते हैं तो यूट्यूब पर काफ़ी सारे सजेस्टेड वीडियो दिखाई देंगे, मतलब कि ये वीडियो आपको नहीं देखनी चाहिए, और वो आप ये सोच के देखते हैं कि एक ही वीडियो देख लेता हूँ, मगर उसके चक्कर में यूट्यूब से हटने का मन ही नहीं होता है और आप डेली अपना समय बर्बाद कर देते हैं। तो दोस्तों, और बहुत से मोबाइल के मिसयूज़ हैं, शायद इनके बारे में मेरे से ज़्यादा आप जानते हैं, लेकिन फिर भी जानबूझकर गलती करते हैं। हम सब लोग जानते हैं कि मोबाइल का सही यूज ही हमें Selection की ओर ले जाएगा। मिसयूज़ करने वाले स्टूडेंट का सिलेक्शन मुश्किल है, ये जानते हुए भी हम ये गलती करते हैं। वैसे ही जैसे तंबाकू सेहत के लिए हानिकारक है, जानते हुए भी लोग पैसे देकर अपने सेहत को ख़राब करते हैं। तो दोस्तों, ये बहुत ही बेसिक सी बातें हैं, लेकिन इनको अपने जीवन में उतारेंगे तो आप एक दिन सफल इंसान होंगे। आपका समय ज़्यादा न लेते हुए आपके पिता तुल्य होने के नाते मैं आपको सलाह देता हूं कि मोबाइल का सही इस्तेमाल करें, इस चंचल मन को कंट्रोल करें। बात बहुत बेसिक है, लेकिन इसकी गहराई से समझना आपको बहुत ज़रूरी है। अगर आप अभी तक मोबाइल का मिसयूज़ कर रहे हैं तो इसको बंद कर दो, और अभी भी समय है, नीट क्रैक करने का समय अभी है आपके पास, आप स्टडी में लगो, क्योंकि किसी भी हाल में इस साल आपको सिलेक्शन लेना ही है। अगर स्टूडेंट के पेरेंट इस वीडियो को देख रहे हैं तो अपने बच्चों पर विशेष ध्यान दें कि वो मोबाइल का मिसयूज़ तो नहीं कर रहे हैं, क्योंकि इस उम्र में एक बार बच्चा भटक जाता है तो वो दलदल में फंसता ही जाता है। तो दोस्तों, ये एक छोटी सी सलाह थी। नए वीडियो में नई अपडेट के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।